हेलो, कैसे हैं आप सब? तो आज हम बनाने वाले हैं कड़ाई पनीर। कड़ाई पनीर बनाना भी एक आर्ट है, एकदम अलग प्रिपरेशन है और अलग तरीके के मसाले पड़ते हैं, तब जाके बनती है बिल्कुल ऑथेंटिक कड़ाई पनीर। तो आज मैं आपके साथ ढाबों की वो सीक्रेट सी रेसिपी शेयर करी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और कमेंट करना ना भूलें। तो चलिए सबसे पहले हम बनाएंगे कढ़ाई मसाला। कढ़ाई मसाला बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ पे दो चम्मच देंगे सूखा धनिया के बीज डालेंगे। इसी के साथ हम डालेंगे एक चम्मच डालेंगे जीरा। अगर आपके पास ही जीरा है तो वो भी डाल सकते हैं, उससे फ्लेवर बहुत अच्छा था मसालों के अंदर। एक चम्मच हम डालेंगे वाइट तिल डालेंगे और इसी के साथ तीन हमने यहाँ पे ली हैं छोटी इलायची और तीन ही हमने लिए हैं लौंग लिए हैं और दो चम्मच लेंगे हम मोटी वाली सौंफ लेंगे, पतली वाली नहीं डालनी, पतली वाली डालने से जो सब्जी हमारी मीठी बनती है। एक चम्मच लेंगे हम काली मिर्च। जी हाँ, अगर आप बहुत तीखा पसंद करते हैं तो एक चम्मच डालिए, वरना हाफ टी स्पून भी डाल सकते हैं। और डेढ़ चम्मच हम डालेंगे कसूरी मेथी, जिससे मैंने तवे पर रोस्ट कर लिया। तो उसके बाद यहाँ पर हम डालेंगे और ये है कश्मीरी लाल मिर्च जो मैंने चार से पाँच ली हैं। ये कड़वी नहीं होती, बल्कि ये इस सिर्फ इससे कलर बहुत अच्छा आता है सब्जी के अंदर। चलिए अब इन सब मसालों को मैंने रख दिया है गैस के ऊपर और इन मसालों को हम हल्की आंच पर सुनहरा होने तक भूनना है। जैसे ही हल्की सी देखिए ये मसाले हमारे भुन चुके हैं। अब गैस की फ्लेम मैंने कर दी है बंद और तुरंत हमने इन मसालों को प्लेट में शिफ्ट कर देंगे। अब जब हमने हाथ लगाकर देखना जैसे मसाले ठंडे हो जाएं तो हम इसे ट्रांसफ़र कर देंगे, जी हाँ, मिक्सी के जार में। अब जो हमने मसाले पीसने हैं वो हमने थोड़े से दरदरे पीसने। इससे क्या आता है कि कढ़ाई पनीर में फ्लेवर बहुत अच्छा आता है इन मसालों का। ये देखिए मैं आपको एक बार चेक कराती, इतने हमारे दरदरे मसाले होने चाहिए। हमने इनका बिल्कुल फाइन पाउडर नहीं बनाना। मसाले को आप स्टोर करके रख सकते कम से कम एक से डेढ़ महीना एयर टाइट डब्बे के अंदर रखते हैं साइड में। तो कढ़ाई पनीर मसाले के लिए स्पेशल तरीके से बनाई जाती है ग्रेवी। मैंने बाउल रखा है, बाउल के अंदर तीन मीडियम साइज़ के टमाटरों को मिक्सी में अच्छे से ग्राइंड कर लिया था, लेकिन थोड़े से ये मैंने दरदरे पीसे। उसके बाद अब कुछ मसाले ऐड करेंगे। सबसे पहले एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च डालेंगे, इसी के साथ एक चम्मच हम डालेंगे किचन किंग मसाला। अगर ये वो ना हो तो आप इसकी जगह छोले मसाला भी डाल सकते हैं। एक चम्मच हम डालेंगे धनिया पाउडर। जी हाँ, इससे क्या होता है कि ग्रेवी में बहुत अच्छी थिकनेस आती है। और हाफ टी स्पून डालेंगे जीरा पाउडर डालेंगे, हाफ टी स्पून के करीब डालेंगे हल्दी डालेंगे और उसके बाद डालेंगे हाफ टी स्पून से बहुत कम डालेंगे चीनी। ये सभी मसालों को बैलेंस करने के लिए। और हाफ टी स्पून डालेंगे चाट मसाला डालेंगे और एक चम्मच हम डालेंगे नमक डालेंगे। हमने सिर्फ एक चम्मच नमक ऐड करना है। ऐड करने के बाद अब हमने इसे अच्छे से करना है, मिक्स करना है। जैसे ही अच्छे से मिक्स हो जाए, मिक्स करने के बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे टमाटर प्यूरी, जिसे मैंने घर पे बनाया है और तीन टमाटर की प्यूरी मैंने घर पे बनाई है। अगर आप रेडीमेड यूज़ कर रहे हैं तो आप इसके अंदर एक चम्मच चीनी डालिए, मैंने सिर्फ हाफ टी स्पून डाला। लीजिए हमारी ग्रेवी जो स्पेशल ग्रेवी कढ़ाई मसाले की होती है वो अच्छे से तैयार होगी। इसे आप एक रात पहले भी बनाकर फ्रिज में रख सकते हैं। और अब अपने सीक्रेट सा इंग्रेडिएंट डालेंगे। जी हाँ, तीन चम्मच हम डालेंगे Hot & sweet का Tomato Ketchup, दो चम्मच डालेंगे सूखा नारियल डेसिकेटेड कोकोनट। जी हाँ, इससे ग्रेवी में बहुत अच्छा टेस्ट आता है। लीजिए इन सबको मिक्स करते हुए हमारी ग्रेवी हो गई रेडी। तो चलिए अब तड़का लगाते हैं। तड़का लगाने से पहले कुछ प्रिपरेशन कर लेते हैं। जी हाँ, सबसे पहले ये देखिए पनीर लिया है यहाँ 400 ग्राम। 400 ग्राम पनीर को मैंने इस तरह ट्रायंगल शेप में मोटा मोटा काटा है। आप अपनी मर्जी से स्क्वायर जैसे आपको पीसेस पसंद हो वैसे काट सकते हैं। इसी के साथ हमने shimla mirch, shimla mirch देखिए आपने इस तरह काटनी है और हमने प्याज के भी इस तरह बड़े-बड़े पीसेस के अंदर काटना है। Kadai paneer masala के अंदर इसी तरह ही डाले जाते हैं। ये देखिए कटिंग तो हो चुकी है। तो चलिए अब सब्जियों करते हैं फ्राई। यहाँ पे ऑयल लिया है, ऑयल मैंने ज़्यादा गर्म डाला है। गर्म ऑयल में हम पनीर को फ्राई करेंगे और पनीर को हमने बहुत नहीं हिलाना, बल्कि इस तरह कढ़ाई को हमने हिलाना है। जैसे हल्का सा ब्राउन हो जाए अब हम इसे प्लेट में शिफ्ट कर देंगे। ये देखिए इस तरह हमने धीरे धीरे करके सारे पनीर को इस तरह हल्का ब्राउन कर लेंगे। पनीर हमारा अच्छे से फ्राई हो चुका है। उसी ऑयल के अंदर अब हमने shimla mirch को फ्राई करना है। Shimla mirch हमने बहुत ज़्यादा नहीं फ्राई करनी, कितनी फ्राई करनी है, जैसे आप वन से लेके ट्वेंटी तक काउंट करेंगे ना, बस इतना ही हमने shimla mirch को फ्राई करना। फ्राई करने के बाद अब हम इसे प्लेट में कर देंगे, शिफ्ट कर देंगे। मिर्च हमारी फ्राई हो चुकी। अब हम प्याज को फ्राई करेंगे। प्याज को हमने बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना, बल्कि हमारा प्याज हमारा थोड़ा सा कच्चा होना चाहिए। और ये देखिए प्याज को मैंने अच्छे से फ्राई कर लिया। कितना फ्राई करना है, आप वन से लेके टेन तक काउंटिंग करेंगे ना, इतना हमने इसे फ्राई करना है। और भी हमारे अच्छे से फ्राई चुके। अब हम इसे प्लेट में शिफ्ट कर देंगे। शिफ्ट करने के बाद चलिए अब आपको सब्जियां चेक कराती हूँ। पनीर हमारा हल्का सा ब्राउन हो चुका है और जो बाकी सब्जियां, ये दो सब्जियां बिल्कुल कच्ची हैं। कच्चियों का बहुत अच्छा स्वाद आता है kadai paneer masala के अंदर। और अब जो हमने मसाला बना के रखा था ना kadai paneer masala, वो एक चम्मच इसके ऊपर डाल देंगे। इसको डालने के बाद अब हम इसे हाथों से इस तरह करेंगे, मिक्स करेंगे। इससे क्या होगा, जब हम इसे ग्रेवी में डालेंगे ना तो हमारा इंस्टेंट हमें सारे मसालों का फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। प्रिपरेशन हो चुकी है तो आप लगाते हैं kadai paneer masala को तड़का। एक चम्मच कसूरी मेथी, एक चम्मच जीरा और एक चम्मच यहाँ पे दरदरा मैंने गरम मसाला, जिसके अंदर मैंने जावित्री, स्टार चक्री, मोटी इलायची, छोटी इलायची ली है। अब हमने जो मसालों को भूनना बिल्कुल ही लो फ्लेम पर भूनना और जैसे हल्के से भून जाए तो इसके अंदर हम डालेंगे मिर्ची, अदरक और लहसुन का पेस्ट डालेंगे। ये मैंने लिया है दो चम्मच। जी हाँ, अब हमने इसे अच्छे से करना है, मिक्स करना है। कुछ सेकंड के लिए हमने इसे ही भूनना है।
और अब हम इसमें डालेंगे दो चम्मच डालेंगे कढ़ाई पनीर मसाला, जो पहले आपको वीडियो में बनाना है बताया ना, वही डालेंगे। अब kadai paneer masala डालने के बाद इसे हम करेंगे अच्छे से मिक्स करेंगे। कुछ सेकंड भुनने के बाद एक चम्मच हम डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्च। ये बिल्कुल तीखी नहीं होती, बल्कि सिर्फ सब्जी में कलर डालने के लिए डाली है। उसके बाद यहाँ देखिए मैंने दो प्याज का ऑनियन पेस्ट बनाकर रखा हुआ था, वो डालेंगे। अगर आपके पास नहीं है तो आप क्या करेंगे, दो प्याज को कद्दूकस या काट के वो डाल सकते हैं। उसके बाद जो हमने ग्रेवी बनाकर रखी थी ना, जो पहले बनाई थी, वो सारी ग्रेवी को इसके अंदर डाल देंगे। डालने के बाद इसे मिक्स करते हुए और इसे हम अच्छे से मिक्स करते हैं। इसके अंदर आधे गिलास से ज़्यादा हम डालेंगे गर्म पानी। जी हाँ, इसमें आपने गर्म पानी डालना है। अब हमने इसे अच्छे से इतना पकाना जब तक इसमें से अच्छे से ऑयल सेपरेट नहीं हो जाता। पकाने के बाद ये देखिए ऑयल सारा सेपरेट हो चुका है। और पहले आप ग्रेवी का कलर चेक कीजिए, कितना अच्छा कलर आया ना ग्रेवी का। और अब हम इसके अंदर डालेंगे, जी हाँ, काजू और मगज का पेस्ट। थोड़ा सा मैंने एक चम्मच डाला था पोसत दाना, यानी कि पॉपी सीड डाला था। तीनों को मैंने रात को भिगो के रख दिया था, फिर मैंने इसे मिक्सी में किया था, ग्राइंड किया था। ग्राइंड करने के बाद वो हम सारा डाल देंगे। अब हमने इसको कुछ दो से चार मिनट के लिए और पकाना है, ताकि क्योंकि हमने इसके अंदर डाले हैं काजू, और काजू हमारे अच्छे से पक जाएँ। हम इसके अंदर डालेंगे एक चम्मच नमक डालेंगे। नमक आपने अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालना है, जितना आप नमक खाते हैं। इसको हम अच्छे से मिक्स करते हैं। अब जो हमने shimla mirch, प्याज और पनीर को फ्राई करके रखा था, वो सारा अब हम इसके अंदर डाल देंगे। डालने के बाद अब बिल्कुल हल्के हल्के हाथों से हमने इसे मिक्स करना, बल्कि बहुत ज़्यादा मिक्स नहीं करना, बिल्कुल वैसे ही मिक्स करेंगे जैसे हमने, ये देखिए हमने सिर्फ कढ़ाई को लाना है। अब हमने कुछ एक से दो मिनट के लिए इसको पकाने के बाद गैस मैंने बंद कर दी। ऊपर से मैं थोड़ा सा डालूंगी कद्दूकस करके पनीर डालूंगी, इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। देखिए मैंने लिए हैं टमाटर, जिसके मैंने चार पीसेस कर दिए थे, वो हम इसके अंदर डाल देंगे। और ढाबे में बिल्कुल इसी तरह ही टमाटर काट के डालते हैं और इन कच्चों टमाटरों का बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। जी हाँ, सब्जी के अंदर आज मैंने जो आपके साथ रेसिपी शेयर की है, ये ढाबों वालों की सीक्रेट सी रेसिपी है। अब घर में एक ज़रूर बना के देखिए। और लास्ट में हम डालेंगे हरा धनिया। डालने के बाद हाफ टी स्पून के करीब डालेंगे हम, जो बच गया था ना हमारा kadai paneer masala, हाफ टी स्पून हम वो डाल देंगे। हमारी kadai paneer masala बनके बिल्कुल रेडी। एक बारी घर पे ज़रूर बनाइए, बच्चे तो चट सारी सब्जी कर जाएंगे। और अगर मेहमानों के लिए बनाएंगे तो मेहमान फ़ोन कर कर के ज़रूर पूछेंगे, भाई ये सब्जी कैसे बनी, कौन से ढाबे से मंगाई। अगर आज की वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ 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 मुझे मोटिवेट करने के लिए प्यारा सा कमेंट करना ना भूलें।